हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपके सामने एक क्वेश्चन लिए हैं। इस क्वेश्चन को इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और किस तरीक़ा से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा इस वीडियो में आपको अच्छे प्रकार से बताया गया है। तो फ्रेंड्स, आपके सामने क्वेश्चन है कि करणी में सत्ताईस minus nine upon root three minus और root में वन बाई नाइन प्लस और आपका क्यू है वन अपान ट्वेंटी सेवन है। इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो फ्रेंड्स, सॉल्व कैसे होगा, देखिए पहले क्या करते हैं कि जैसे ये root में सत्ताईस है, ये क्यू मतलब सत्ताईस का घनमूल निकालना है, ये इसका पहले निकाल लेते हैं। देखिए आप पहले क्या करेंगे, सत्ताईस का एलसीएम निकाल लीजिए, तीन से कटेगा, तीन नौ सत्ताईस, तीन तितली के नौ और तीन, तीन के तीन, ठीक है। देखिए पहले root सत्ताईस का मान कितना होगा, root सत्ताईस का मतलब हो गया root सत्ताईस, इसका अर्थ हो गया कि तीन गुणे तीन गुणे तीन। यहाँ पे इसका दो पेयर बन रहा है तो दो निकाल लीजिए, यानी कि यहाँ पे root सत्ताईस यहाँ पे हम तीन कड़ी में तीन लिख सकते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जिसका घनमूल निकालना है यानी सत्ताईस पे थ्री, यानी सत्ताईस ये root निकालना है, तो इसका मतलब हो गया कि तीन गुणे तीन गुणे तीन। यहाँ पे जितना होता है उतना ही इसका जोड़ा बनाना होता है। तो देखिए ये तीन है तो तीन तीन जोड़ा बने, एक दो तीन बन गए, तो ये बाहर निकल जाएगा। यानी कि जहाँ पे ये लिखा है वहाँ पे ये लिख सकते हैं और यहाँ का वर्गमूल निकाल सकते हैं। चलिए यहाँ पे करणी सत्ताईस है तो कितना लिख सकते हैं अभी बताएं हैं आपको। करणी में सत्ताईस को लिख सकते हैं कि तीन करणी में तीन, देखिए यहाँ पे निकाले हैं, ठीक, माइनस। और ध्यान दीजिएगा फ्रेंड, कभी भी हर में आपका root नहीं होना चाहिए। इसको हटाने के लिए क्या करते हैं, परिमेयकरण करते हैं। परिमेयकरण भी बता देते हैं किस तरीके से करते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, करणी थ्री का नीचे और करणी थ्री का ऊपर गुणा कर लेंगे, ठीक, माइनस। देखिए करणी में वन अपान नाइन है तो नौ का वर्ग, एक का वर्गमूल निकालेंगे तो एक होगा, और करणी में नाइन का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना होगा फ्रेंड्स, करणी में नाइन का वर्गमूल तीन होता है, ठीक, प्लस देखिए एक का घनमूल निकालेंगे एक होगा। अभी करणी सत्ताईस का बताए हैं कि करणी सत्ताईस का घनमूल कितना होगा, तीन होगा, यहाँ पे तीन लिख लीजिए। चलिए इसको लिखते हैं। देखिए तीन करणी में तीन है, माइनस यहाँ से देखिए नाइन करणी में थ्री, या करणी में थ्री और करणी थ्री को सॉल्व करेंगे तो कितना होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बता देते हैं एक जगह, करणी थ्री और करणी थ्री का जब आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना होगा, करणी थ्री और करणी थ्री का गुणा करेंगे तो आपका तीन होगा, ठीक, करणी थ्री और करणी थ्री का गुणा करेंगे तीन होगा, minus one upon three plus one upon three. देखिए तीन के हम तीन, तितली के नौ कट जाएगा, यहाँ पर लीजिए तीन करड़ी में थ्री माइनस तीन करड़ी में three minus one upon three plus one upon three. देखिए तीन करोड़ थ्री और तीन करोड़ थ्री समान है, यानी कि तीन में से तीन जाएगा जीरो, यानी कि इसको आपस में काट देंगे। Minus one upon three plus one upon three घटाएंगे तो कितना होगा, ये भी आपका कैंसिल आउट, अर्थात आपका आ जाएगा जीरो। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के प्रश्न को इस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.